हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Gardening with Happiness में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये देखिए mogra का प्लांट काफ़ी ढेर सारी कलियों से mogra का प्लांट भर चुका है। विंटर के बाद जब इसका डोरमेंसी का पीरियड ख़त्म होता है तब इसे हार्ड प्रूनिंग की जाती है और उसके बाद जो ब्रांच नई ब्रांच आती है तो नई ब्रांच पर ही कलियां बनती हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने february के महीने में हार्ड प्रूनिंग की थी और रूट प्रूनिंग भी किया था। उसके बाद जितनी भी नई ब्रांच निकली हैं सभी ब्रांच पे ढेर सारी कलियां और फूल भी आ गए हैं। तो एक बार वैसे भी इसमें फ्लावरिंग हो चुका है और ये मेरा दूसरी बार फ्लावरिंग हो रही है। काफ़ी ढेर सारे ब्रांच पे आप देख सकते हैं और फूल आके जा भी चुका है। तो एक बार तो आपको विंटर के बाद हार्ड प्रूनिंग करनी चाहिए अपने ब्रांच को। उसके बाद आपको हमेशा सॉफ्ट प्रूनिंग भी करते रहना चाहिए ताकि आप पूरी गर्मी और पूरी बरसात आप अपने mogra के पौधे से चार से पाँच बार इसे फूल ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस वाले ब्रांच में फूल आके जा चुके हैं और जिस जिस ब्रांच में फूल जा चुके हैं तो उन ब्रांच को आपको हल्का सा सॉफ्ट प्रूनिंग कर देना चाहिए। जब आप सॉफ्ट प्रूनिंग करेंगे तो एक से दो ब्रांच वहाँ से और निकलेंगी तो इससे आपका पौधा काफ़ी घना हो जाएगा। और mogra के पौधा जब घना रहता है तभी अच्छा लगता है। सॉफ्ट प्रूनिंग दो सिचुएशन में की जाती है। एक तो जब आपकी ब्रांच काफ़ी लंबी हो तब आप उसको ब्रांच को कट कर दीजिए, या तो जैसे कि आपका फूल जा चुका है तो उस ब्रांच को आप वहाँ से काट दें। इसे भी आपके जो आप ब्रांच काटेंगे तो नई ब्रांच आएंगी। जब नई ब्रांच आएंगी तो नई कलियाँ आपके पौधे में बनने लगेंगे। तो हमें mogra के पौधे को सॉफ्ट प्रूनिंग हमेशा ही करते रहना चाहिए। जैसे ही फूल आपका सूख के गिर जाए वैसे ही आपको हल्का सा ब्रांच को कट कर देना चाहिए। इससे आपका देखेंगे कि आपका पौधा काफ़ी घना भी हो जाएगा। और हार्ड प्रूनिंग आपको तब करनी है जब विंटर के बाद डोरमेंसी के बाद जब आपका पौधा बाहर आता है तब उस टाइम आप हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं और रूट प्रूनिंग भी कर सकते हैं। और लेकिन आपको हमेशा अपने mogra के पौधे को सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहना चाहिए। तो किस तरह से आपको सॉफ्ट प्रूनिंग करना है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि जहाँ से फूल सूख चुका है वहाँ पे एक फूल सूख के गिर चुका है तो उस ब्रांच को हमें किस तरह से काटना चाहिए। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे जो मेरे पौधे में जो ब्रांच में फूल आके जा चुके हैं तो उनको किस तरह से काटना चाहिए। फ्रेंड्स, mogra के पौधा जो एक ऐसा पौधा रहता है, ये हैवी फीडर प्लांट है क्योंकि बहुत ज़्यादा ये फूल देता है, हज़ारों की संख्या में हमें फूल देता है। तो हमें इसे बराबर खाद भी दे देना चाहिए। इसे नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र बहुत ज़्यादा पसंद है।
तो आप देख सकते हैं इस वाले ब्रांच में मेरा फूल आके जा चुका है। तो इसको किस तरह से काटना है, आपको थोड़ा सा नीचे से लेते हुए आप इस तरह से काटेंगे। तो इस तरह से जब आप काट के हटा देंगे तो वहाँ से दो तीन ब्रांच और निकलेंगी। इसे आप अगर आप सभी ब्रांच के साथ इस तरह से करेंगे तभी आपका पौधा घना हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमें अपने mogra के पौधे को लाइट प्रून करते रहना चाहिए। और दूसरी बात आती है कि mogra का पौधा हमें हज़ारों की संख्या में फूल देता है, तो हमें इसे पंद्रह से बीस दिन में कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र देना चाहिए जो कि जिसका नेचर गर्म हो। जैसे कि आप गोबर की खाद भी दे सकते हैं। गोबर की खाद में ज़्यादा से ज़्यादा नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र रहती है, उसमें ढेर सारी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स रहते हैं जो कि mogra के प्लांट को काफ़ी ज़्यादा पसंद रहती है। इसके अलावा आप लिक्विड फर्टिलाइज़र भी आप अपने mogra के प्लांट को दे सकते हैं, जैसे कि सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर आप दे सकते हैं। लिक्विड सरसों का लिक्विड फर्टिलाइज़र एक गर्म नेचर वाला फर्टिलाइज़र है और गर्म नेचर वाला फर्टिलाइज़र ही mogra के प्लांट को काफ़ी ज़्यादा पसंद रहती है। और mogra का प्लांट एक गर्म वाला प्लांट है, इसे गर्म चीज़ ज़्यादा पसंद रहती है, ज़्यादा धूप, ज़्यादा गर्म वाली फर्टिलाइज़र, तभी उसमें ये ज़्यादा से ज़्यादा फूल निकलता है। mogra के प्लांट की जो मिट्टी रहती है, मिट्टी आपको बिल्कुल सूखने नहीं देना चाहिए। मिट्टी में हल्की फुल्की नमी ज़रूर रहनी चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं कि mogra की जो मेरी मिट्टी है, मिट्टी में हल्की फुल्की नमी इसमें है। आपको पौधे की मिट्टी सूखने नहीं देना है, इसको हर दूसरे तीसरे दिन पानी इसमें ज़रूर दे दिया करें। और पंद्रह से बीस दिन में इसे फर्टिलाइज़र ज़रूर दिया करें, चाहे लिक्विड दीजिए चाहे आप गोबर की खाद दीजिए, दोनों ही खाद इसके mogra के पौधे को काफ़ी ज़्यादा पसंद रहती है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इस टाइम आप लिक्विड फर्टिलाइज़र किस तरह से दे सकते हैं। आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है कि इस टाइम अगर हम सरसों का लिक्विड फर्टिलाइज़र बना कर देंगे तो पौधा हमारा काफ़ी ख़राब हो जाएगा या पौधा जल सकता है या मर सकता है। बिल्कुल आपको डरना नहीं है। इस टाइम आप सरसों का लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने पौधे में देंगे तो आपको जो पौधा रहता है, जिसे कि आपके पौधे में अगर कलियाँ बनी रहती हैं, कलियाँ खिलने से पहले गिर जाती हैं, इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपके पौधे में है तो आपको सरसों का लिक्विड फर्टिलाइज़र अपने पौधे में ज़रूर देना चाहिए। इससे क्या होता है कि इस फर्टिलाइज़र से कलियाँ पूरी तरह से खिल जाती हैं, कलियाँ गिरने नहीं देता है ये फर्टिलाइज़र। सभी तरह का ये शिकायत रहती है कि हमारे mogra के पौधे में कलियाँ आती तो हैं लेकिन कलियाँ खिलने से पहले झड़ जाती हैं। तो इस लिक्विड फर्टिलाइज़र का अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी कलियाँ बिल्कुल ही नहीं गिरेंगी, बल्कि वो बहुत अच्छी तरह से खिलेंगे भी, लेकिन आपको अच्छी क्वांटिटी में इसको देना है। तो अगर आप जितना फर्टिलाइज़र बनाए हैं, आधा आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र लेना है और आधा आपको उसमें पानी मिलाना है। दोनों को इक्वल मात्रा में आप रखेंगे तभी आप अपने पौधे में देंगे तो इससे पौधा आपका न जलेगा और ना ही मरेगा, बल्कि आपको फ़ायदा ही पहुंचाएगा। आपके पौधे में ढेर सारी कलियाँ बनी रहती हैं, जब वो खिलती हैं तभी पौधा देखने में खूबसूरत लगता है।
तो इस तरह से देखिए हमने आधा लिक्विड फर्टिलाइज़र लिया है और आधा पानी इसमें मिला दिया है। अब इसको खूब अच्छी तरह से आपको मिलाकर अपने पौधे में आप दे सकते हैं। 20 से 25 दिन में आपको एक बार अपने पौधे में ज़रूर देना चाहिए। इससे आप देखेंगे पूरी गर्मी पूरी बरसात आपके mogra के प्लांट में हज़ारों की संख्या में फूल आएंगे। और आपको mogra के पौधे में पानी हमेशा चेक करके देना चाहिए, इसकी मिट्टी हमेशा मॉइस्ट बनी रहे और 15 से 20 दिन में हमें इस तरह का लिक्विड फर्टिलाइज़र ज़रूर दे देना चाहिए। तो इसी से आपके पौधे में काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी हज़ारों की संख्या में आपके पौधे में फूल आएंगे। और दूसरी बात यह है कि जब आपके mogra के पौधे में कलियां बनी हुई हैं और उसमें फूल आने पर हो गए हैं तो आपको अपने पौधे में गुड़ाई कभी नहीं करना चाहिए। अगर इस टाइम, इस सिचुएशन पे अगर आपके पौधे में गुड़ाई कर देंगे तो जाहिर सी बात है जब भी आप गुड़ाई करेंगे थोड़ा बहुत रूट कट जाएगा, इससे पौधा स्ट्रेस में आ जाएगा। इसी से आपके पौधे में जो कलियां बनी रहती हैं, कलियां गिर जाती हैं, फूल नहीं खिलता है। तो जब भी आपके पौधे में कली आए या कली आकर फूल खिलने पर आ गया है तो गुड़ाई बिल्कुल ही आपको नहीं करना है, गुड़ाई बिल्कुल छोड़ देना है। आप जब भी लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए तो बिना गुड़ाई करे ही दीजिए, तभी आपके पौधे में कलियों का गिरना बंद हो जाएगा और उसमें अच्छी तरह से फूल आने लगेंगे। ये आपको ख़ास बात ख्याल रखना चाहिए, खासकर mogra के पौधे में। जब भी आपके mogra के पौधे में कली आए तो आपको गुड़ाई करना बंद कर देना चाहिए। और जब भी फूल खिल जाए तो आपको ब्रांच को कट कर देना चाहिए, ताकि आप अपने पौधे से 4 से 5 बार इसे फ्लावरिंग ले सकें। और इसके अलावा आपको अपने पौधे में हर दूसरे दिन पानी ज़रूर दे देना चाहिए और इसको स्प्रे भी आपको करते रहना चाहिए। जैसे कि किसी भी तरह की अगर आपकी पत्तियां ख़राब हैं तो पत्तियों को आपको तुरंत हटा देना चाहिए। अगर पत्तियां पीली हैं, पत्तियां ख़राब हो रही हैं तो उन पत्तियों को आप बिल्कुल हटा दीजिए। और सूखे ब्रांच हैं, सूखे ब्रांच को आप अपने पौधे में बिल्कुल ही ना छोड़ें, सूखे ब्रांच को आप तुरंत हटा दें। और जब सूखे ब्रांच को आप हटाएंगे तो नीचे से आपको अच्छी और नई ब्रांच निकलेंगी, तभी आपका पौधा घना और अच्छी तरह से हो जाएगा। तो हमें पानी का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, सूखे पत्तों को हटाना चाहिए और 15 से 20 दिन में हमें अपने पौधे को खाद ज़रूर दे देना चाहिए, चाहे वह गोबर की खाद हो, चाहे वो फिर इस तरह का लिक्विड फर्टिलाइज़र जैसे मैंने बताया है, इस तरह का आप यूज करेंगे तो आप देख देखेंगे कि आपके पौधे में हज़ारों की संख्या में इसमें फूल ही फूल नज़र आएंगे। mogra के पौधे में सिर्फ वाइट कलर के फूल आते हैं, लेकिन इसके फूलों में इतनी ज़्यादा खुशबू रहती है कि आपके गार्डन में चारों तरफ ही खुशबू फैल जाती है। mogra के पौधे को लोग लगाना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और इस तरह से आपको केयर भी करना चाहिए। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.